हमेशा साथ रहे हैं मैं तुम में और तुम लोगों की याद में कल की स्पाइडर मैन हनुमान से बड़ी बने की क्रिश्फोर कोविड नाइटीन है क्रिश्फोर का कॉंसेट बरसो बात भारती सनमा को एक नया सूपर हिरो हनुमत तिल्गू फिल्म हनुमान में मिला है फिल्म को हिंदी व्यान ने भारती भाषाओं में भी डब करके रिलीस किया गया और फिल्म पहले वीकेंड में ही हिट घोशित हो चुकी है इससे पहले भारती सनमा में सूपर हिरो क्रिश्फ के करोड़ो दिवाने रहे बीच में एक सूपर हिरो करोना संकरमण का आलमे ऊटि हुए देखा था क्रिश्फ की वो पहली फिल्म थी जुसने दुनिया को वाइरस से इंट्रीउस किया था कि किसी वाइरस को मारने के लिए आंटिडोट की जरुत होती है ये भी क्रिश्फ फ्रंचाइजी से ही पता चला उसके बाद पुरे दुनिया में रियोल में वाइरस आया जो कोविट के नाम से जाना गया और सेम फिल्म की तरह इसके लिए भी वाक्सीन जो से आंटी रोड बनाना पड़ा अब क्रिश्फ फोर बनने जा रही है तो कल की स्पाइडर मैन हनुमान से जादा क्रिश्फ फोर दुनिया के लिए रिलेटबल हो सकती है अगर को जादा बढ़ा कर उसे कोविड में तक दील करना क्रिश्फ फोर की कहानी को लोगों के लिए जादा रिलेटबल बना सकता है जो से फिल्म की सकसेस के चंसे कल की और बाकी सूपर हीरो मूवी से जादा बढ़ सकते हैं हम अगर पहले ही इंडियन सिनमा में सूपर हीरो की बात करें तो सभी की सभी फिक्शन या फिर आज कल माइटोलोजिकल कॉंसेट से आगे बढ़ रही है ऐसे मैं अगर क्रिश्फोर रियोल वॉल्ड से रियोल प्रॉब्लम लेकर आगे बढ़ती है तो इसके लिए फाइदे का सौदा हो सकता है वहीं कोविट बगवद गीता से भी जुड़ा है क्योंकि गीता के तेरवे ध्याय में लिखा है कि ऐसा कुछ दुनिया में घटित होगा तो ऐसा करके क्रिश्फ आज के माइटोलोजिकल ट्रेंड को भी फॉलो कर सकती है वैसे आपको क्या रगता है क्या क्रिश्फोर कोविड के इश्यो को दिखा पाए क्या रगता है